तो हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए मध्य प्रदेश वन रक्षक एवं जेल विभाग 15 जून 3rd shift का एग्जाम एनालिसिस, जहां पर हम कवर करने वाले हैं science, GK, GS, Hindi, English और मैथ के महत्वपूर्ण प्रश्न जो हमारे पास में भेजे हैं। आज जो प्रश्न आए हैं वो प्रश्न हमें भेजे हैं सूरज शुक्ला जी ने, जो कि भिंड के निवासी हैं। 73 नंबर इनके आए हुए हैं। तो बहुत बहुत धन्यवाद सूरज जी, आपने सही समय पर बहुत सारे प्रश्न हमारे पास में भेजे हैं। ठीक है, आपको भी अपने शिफ्ट के जितने प्रश्न आपको याद हो, आप अपने शिफ्ट के प्रश्नों को seven zero five two five four seven double zero three इस नंबर पर व्हाट्सएप कर दीजिएगा एग्जाम सेंटर से बाहर निकलते ही। देखिए, आपके पास प्रश्न तभी पहुंचते हैं जब कोई अपने प्रश्नों को शेयर करता है, तो ये आपका भी कर्तव्य बनता है कि आप भी अपने प्रश्नों को जरूर से जरूर शेयर कीजिएगा। कल 3 शिफ्ट में एग्जाम है, जिस शिफ्ट में आपका एग्जाम हो उस शिफ्ट के प्रश्नों को आपको तुरंत 1 से 1.5 घंटे के भीतर में अपने नाम के साथ में इस नंबर पर जरूर से जरूर शेयर कर देना। ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एक एक प्रश्न के बारे में डिटेल में आपको बताने वाले हैं, साथ ही साथ में वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। टॉप 5 स्कोरर क्या रहे हैं आज के, वो भी हम आपको बताएंगे। इसके साथ साथ में आपको टेलीग्राम चैनल के बारे में बताने वाले हैं, जो हमारा free study material Telegram channel है, जहां पर आपको बहुत सारी किताबें की पीडीएफ फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाती है, वो सब हम आपको लास्ट में बताने वाले हैं। तो वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक जरूर देखिएगा। आइए देखते हैं आज का पहला प्रश्न क्या है। तो आज का पहला प्रश्न है, हबीबगंज रेलवे स्टेशन का नाम बदल करके क्या कर दिया गया है? सही आंसर हो जाएगा आपका रानी कमलापति रेलवे स्टेशन। अब ये भाई रिपीटेड प्रश्न है, ठीक है, आज आपको 3 से 4 प्रश्न रिपीटेड दिखाई देंगे, इसलिए मैं आपसे कहता हूं कि 25 मई से लेकर के अब तक की जो हमने वीडियो बनाई है जीके जीएस और साइंस की, वो वीडियो जरूर देख करके जाना। उससे बहुत सारे प्रश्न, लगभग 79 प्रश्न अब तक रिपीट हो चुके हैं, उस वीडियो को जरूर देख करके जाना। इस वीडियो के अंत में हम उसको यहाँ पर टैग कर देंगे, ठीक है। जैसी वीडियो खत्म होगी वैसे ही आपको वो वीडियो यहीं पर मिल जाएगी, या फिर आप सर्च भी कर सकते हैं all exam analysis by success junction all shift exam analysis, तो आपको देखने को मिल जाएगी। वो वीडियो जरूर देख करके जाना, बहुत फायदा आपको मिलने वाला है। देखिए, रानी कमलापति रेलवे स्टेशन, जिसका पूर्व नाम हबीबगंज जंक्शन था, भारतीय रेल का एक रेलवे स्टेशन है। यह भोपाल शहर में स्थित है वो और भोपाल शहर का दूसरा रेलवे स्टेशन है। यह भारत का पहला, ये बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है, भारत का पहला आईएसओ प्रमाणित निजी रेलवे स्टेशन है। 14 नवंबर 2021 को हबीबगंज रेलवे स्टेशन का नाम बदल करके रानी कमलापति रेलवे स्टेशन कर दिया गया था। यह आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। आज का अगला प्रश्न क्या है, जर्मेनियम का रासायनिक सूत्र आपसे पूछा था। आप याद रखिएगा कि आवर्त सारणी से दो प्रश्न जरूर पूछ रहे हैं रासायनिक सूत्र वाले, ठीक है। तो देखिए, तो जर्मेनियम का रासायनिक सूत्र जीई होता है। चलिए कुछ जानकारी आपको देते हैं। देखिए, जर्मेनियम एक रासायनिक तत्व है, इसका स्थान आवर्त सारणी में उसी वर्ग में है जिसमें सीसा और टिन है। इसका आविष्कार 1886 में सी विंकलर ने किया था, ठीक है। इसका संकेत जीई होता है। परमाणु संख्या इसकी 32 होती है। साथ ही साथ में इसका परमाणु भार 72.6 है। यह तत्व तो बड़ी अल्प मात्रा में पृथ्वी पर पाया जाता है। ये सारी जानकारी आपको याद रखनी है, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं, सौरमंडल में कितने ग्रह हैं भाई? आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि सौरमंडल में कितने ग्रह हैं। ये बहुत सिंपल प्रश्न है, इसके लिए तो कमेंट आप कर ही सकते हैं, पहले कमेंट कीजिए, ठीक है। चलिए बता देते हैं, आठ ग्रह आपको आपके सौरमंडल में देखने को मिलते हैं। यम को हटा दिया गया है। देखिए हमारा सौरमंडल, देखिए सब बता देते हैं आपको, हमारे सौरमंडल में एक तारा है जो कि सूर्य है, मतलब हमारा तारा, हमारे सौरमंडल की बात हो रही है, ठीक है। आठ ग्रह हैं, एक सौ छियालीस चंद्रमा यानी कि एक सौ छियालीस उपग्रह हैं, धूमकेतु के समूह, क्षुद्र ग्रह और अंतरिक्ष चट्टानें, बर्फ और प्लूटो जैसे कई बौने ग्रहों से मिलकर के बना है। आठ ग्रह कौन कौन से हैं देख लीजिए, बुध है, शुक्र है, पृथ्वी है, मंगल है, इन्हें आंतरिक ग्रह कहते हैं। बृहस्पति, शनि, यूरेनस और नेपच्यून इन्हें बाह्य ग्रह कहते हैं। ये भी आपको याद रखना है। तो आपसे आज ग्रह पूछा है, कल आपसे हो सकता है उपग्रह पूछ ले तो एक सौ छियालीस उपग्रह हैं। हो सकता है हमारे सौरमंडल कितने तारे हैं, तो भाई एक ही तारा है जो हमारा सूर्य है, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको याद रखनी है। जो प्लूटो है वो बौने ग्रहों में गिना जाता है, ये अब ग्रह नहीं रहा है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न। भाई वीडियो पसंद आ रही तो लाइक जरूर करना और दोस्तों तक शेयर करना। बहुत सारे लोग वीडियो एनालिसिस करना बंद कर चुके हैं, लेकिन हम अभी भी आपका एग्जाम एनालिसिस करा रहे हैं। जब तक आपका सहयोग रहेगा तब तक ये ऐसे ही निरंतर चलने वाला है। दाब का एसआई मात्रक पूछा था, दो एसआई मात्रक आज पूछे गए हैं। सही आंसर हो जाएगा पास्कल। पास्कल जो है वो दाब का एसआई मात्रक होता है। देखिए तो दाब की एसआई यूनिट जो है वो पास्कल होती है। पास्कल को पीए से दर्शाया जाता है, ठीक है। इसका मतलब क्या है, तो एक न्यूटन प्रति वर्ग मीटर या फिर kilogram metre minus one S minus two इकाई का विशेष नाम उन्नीस सौ इकहत्तर में जोड़ा गया था। इससे पहले एसआई इकाई में पास्कल को केवल न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर लिखते थे, ठीक है ना। तो याद रखना दबाव की एसआई मात्रक भी दाब की एसआई मात्रक पास्कल होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। बेरिलियम का रासायनिक सूत्र आपसे पूछा गया था, तो बेरिलियम का रासायनिक सूत्र बीई होता है। चलिए कुछ जानकारी आपको देते हैं। देखिए तो बेरिलियम एक चांदी सफेद धातु है, यह अपेक्षाकृत नरम होता है और इसका घनत्व तो कम होता है। जाइरोस्कोप, स्प्रिंग, विद्युत संपर्क, स्पॉट वेल्डिंग, इलेक्ट्रोड और गैर स्पार्किंग उपकरण बनाने में बेरिलियम का यूज किया जाता है। तो यूज भी कहाँ किया जाता है वो भी हमने आपको बता दिया, और इसका सूत्र क्या होता है वो भी हमने आपको बता दिया है, ठीक है। चलिए अगला है आपका दूसरा, आपका एसआई यूनिट पूछी थी आज, बल का एसआई मात्रक क्या होता है। बल का एसआई मात्रक पूछा था, ये भी आपका साइंस का रिपीटेड प्रश्न है, इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ वो वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है आपके लिए, देख करके जरूर जाना। बल का एसआई मात्रक न्यूटन होता है। देखिए तो भार और बल दोनों का एसआई मात्रक न्यूटन है। बल का एसआई मात्रक न्यूटन है, इसका प्रतीक एन होता है। बल के लिए प्रासंगिक आधार मात्रक है। देखिए कुछ और मात्रक आपको हम बता देते हैं। देखिए तो लंबाई का मात्रक एम होता है जिसे मीटर से दर्शाते हैं, द्रव्यमान का मात्रक केजी होता है जिसे किलोग्राम से दर्शाते हैं, समय का मात्रक एस होता है जिसे सेकंड, सेकंड को एस से दर्शाते हैं। ये तीनों आपके एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, इसलिए हमने इन तीनों का भी आपको रिविजन करा दिया है, ठीक है। आगे इनमें से आपसे पूछा जा सकता है। नरेंद्र सिंह कर्मकार का संबंध किस जिले से है? तो ये ग्वालियर जिले से, ये भी आपका रिपीटेड प्रश्न है, ठीक है ना। बहुत सारे रिपीटेड प्रश्न आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाले हैं। जिन लोगों ने लगातार हमारा एग्जाम एनालिसिस देखा होगा उन्हें बहुत फायदा मिलने वाला है। देखिए तो नरेंद्र कृष्ण कर्मकार का एक भारतीय गणितज्ञ थे। हमने आपको पहले बताया, जब एग्जाम एनालिसिस करा रहे थे हमने बताया था कि हाँ मध्य प्रदेश में भी एक गणितज्ञ हुए हैं जो कि नरेंद्र कृष्ण कर्मकार है, ठीक है। तो देखिए नरेंद्र कर्मकार का जन्म ग्वालियर में हुआ था। ग्वालियर में एक मराठी परिवार में इनका जन्म हुआ था, ठीक है। कर्मकार ने कर्माकर ने कर्माकर एल्गोरिथम का को विकसित किया था। इन्होंने एक एल्गोरिथम दी थी जिसे कर्माकर एल्गोरिथम कहा जाता है, ठीक है। देखिए, उन्हें आईएसआई भारतीय सांख्यिकी संगठन के उच्च शोधकर्ता के रूप में सूचीबद्ध किया गया था नरेंद्र कृष्ण कर्मकार को, ठीक है, या फिर कर्माकर को। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला प्रश्न है, इनमें से किसे शांति का नोबेल पुरस्कार दिया जा चुका है? ये भी आपका रिपीटेड प्रश्न है। सही आंसर हो जाएगा कैलाश सत्यार्थी, आपका ऑप्शन में भी दिया गया था, ठीक है। तो कैलाश सत्यार्थी की बात करते हैं भाई, जो लोग हमारा हमारे साथ शुरू से अंत तक जुड़े हैं और उनको ये सारे प्रश्न सरल लग रहे हैं और उनका एग्जाम आने वाला, भाई कमेंट बॉक्स में एक बार कमेंट कर देना, जिससे कि लोगों को पता चल जाए कि हाँ ये प्रश्न रिपीटेड है। नहीं तो लोग ऐसे ही कहेंगे तो आप ऐसे ही कहते रहते हो, ठीक है ना। तो जो लोग शुरू से अंत तक जुड़े हैं, जैसे सोलंकी वगैरह, ये लोग हमारे बहुत पुराने स्टूडेंट हैं, ये लोग शुरू से जुड़े हुए हैं, ठीक है ना। तो ये लोग कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना, ठीक है। चलिए कैलाश सत्यार्थी की बात करते हैं तो 11 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को उनका जन्म हुआ था। एक भारतीय समाज सुधारक हैं जिन्होंने भारत में बाल श्रम के खिलाफ अभियान चलाया था और शिक्षा के सार्वभौमिक अधिकार की वकालत की थी। 2014 में मलाला यूसुफजई के साथ में बच्चों और युवाओं के दमन के खिलाफ उनके संघर्ष और सभी बच्चों के शिक्षा के अधिकार के लिए उनके संघर्ष के लिए नोबेल पुरस्कार को सह प्राप्त करता था। यानी कि इनको और मलाला यूसुफजई दोनों लोगों को एक साथ में शांति का नोबेल पुरस्कार दिया गया था। ये पहले प्रश्न पूछा गया था, तब भी हमने आपको बताया था कि मलाला यूसुफजई के साथ में इनको यह पुरस्कार दिया गया था, ठीक है। बचपन बचाओ आंदोलन के प्रेरणाकर्ता कौन है? तो ये भी कैलाश सत्यार्थी है, यह आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, कौन सी पंचवर्षीय योजना को बीच में ही बंद कर दिया गया था? तो पांचवी पंचवर्षीय योजना जो थी उसे बीच में ही बंद कर दिया गया था। जनता पार्टी सरकार ने पांच पांचवी पंचवर्षीय योजना को खारिज कर दिया था और एक नई छठी पंचवर्षीय योजना 1978 से 1980 पेश की थी। 1980 में मतलब इसे रोलिंग प्लान कहते थे, ठीक है ना, तीन साल के लिए इन्हें चालू किया था, ठीक है। उसके बाद 1980 में फिर से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की सरकार आ गई और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की सरकार ने रोलिंग प्लान को समाप्त करते हुए अपनी छठवीं पंचवर्षीय योजना फिर से शुभारंभ कर दिया, फिर से इसकी शुरुआत कर दी थी, ठीक है। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। अब भी वीडियो को लाइक नहीं किया भाई तो वीडियो को लाइक करना और दोस्तों तक शेयर जरूर करना। देखिए अगला है 2023-24 के लिए मध्य प्रदेश का कुल बजट कितना रहा। बजट से एक से दो प्रश्न हर शिफ्ट में पूछे जा रहे हैं, तो बजट पर एक बार निगाह मारकर के जाइएगा कि रक्षा बजट कितना दिया है, रेलवे रेलवे के लिए क्या है, सड़क के लिए कितना बजट दिया गया है, ये सब आपको पढ़ करके जाना। शिक्षा का बजट और सड़क का बजट लगातार पूछा जा रहा है, ठीक है ना। तो तीन लाख चौदह हजार पच्चीस करोड़ रुपए जो है वो यहाँ पर 2023-24 के लिए मध्य प्रदेश सरकार ने जो है बजट बनाया है। तो वर्ष 2023-24 का बजट प्रथम बार ई बजट के रूप में प्रस्तुत किया गया, ये भी बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। पहली बार ई बजट के रूप में इसे प्रस्तुत किया था और कुल विनियोग राशि तीन लाख चौदह हजार, तीन लाख चौदह हजार और पच्चीस कितना है देख लो ऊपर, तीन लाख चौदह हजार पच्चीस करोड़ रुपए जो है लगभग लगभग है, ठीक है, जो विगत वर्ष की तुलना में 12% अधिक है। ये बहुत महत्वपूर्ण है, 12% जो है पहले पिछले वर्ष की तुलना में अधिक है, ठीक है ना। तो ये सब आपको देख करके जाना है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। ध्वनि कहाँ गमन नहीं कर पाती है, ये भी आपका रिपीटेड प्रश्न है। तो ध्वनि जो है वो निर्वात में गमन नहीं कर पाती है, क्यों? क्योंकि ध्वनि को गमन करने के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। देखिए तो पहले ये प्रश्न पूछा गया था कि ध्वनि सबसे तेज कहाँ पर गमन करती है, तो हमने आपको बताया था लोहे में या फिर ठोस में गमन करती है। उसी समय हमने आपको बताया था कि निर्वात में ध्वनि गमन नहीं कर सकती, इसीलिए आपसे कहते हैं जो डिटेल हम आपको बताते हैं ये आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। पीडीएफ इतनी महत्वपूर्ण नहीं जितना ये डिटेल आपके लिए महत्वपूर्ण है, ठीक है ना। तो वो प्रश्न हमने उस टाइम पे बताया था और देखिए आज वह प्रश्न यहाँ पर पूछ लिया गया है, ठीक है। तो ध्वनि निर्वात के माध्यम से यात्रा नहीं कर सकती है, ध्वनि तरंगे माध्यम के कणों के आने जाने की गति के माध्यम से प्रसारित होती हैं। चूंकि निर्वात में कोई कण नहीं होता है इसलिए ध्वनि तरंगे निर्वात में गति नहीं कर पाती हैं। आपको पता है कि अगर निर्वात में कुछ भी नहीं होता, कोई कण वगैरह नहीं होता है और ध्वनि को माध्यम की आवश्यकता होती है, इसलिए निर्वात में गति नहीं कर पाती हैं, सबसे ज़्यादा ठोस में गति करती हैं। रेलवे जो पटरी होती है उसका हमने आपको एग्जाम्पल दिया था, कान रखकर अगर आप इस पर सुनेंगे तो आपको पता चल जाएगा ट्रेन आ रही है। एज कंपेयर टू हवा में, उतनी जल्दी हवा में आपको उसकी हॉर्न नहीं सुनाई पड़ेगी जितनी जल्दी आपको रेल की पटरियों पर कान रखने पर पता चल जाता है, ठीक है। इससे यह सिद्ध होता है कि ठोस में ध्वनि बहुत तीव्र गति से गमन करती है और हवा में उतनी तीव्र गति से गमन नहीं कर पाती है, ठीक है। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। विश्व हाथी दिवस 2022 कहां पर मनाया गया? ऑप्शन में केरल, कर्नाटक वगैरह दिया था, तो केरल इसका सही आंसर हो जाएगा। विश्व हाथी दिवस 2022 केरल के पेरियार नामक स्थान पर इसको मनाया गया था, ठीक है। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं हिंदी में क्या क्या पूछा है। तो हिंदी में आपसे महोत्सव की संधि पूछी गई है। अलंकार एक पूछा गया था जिसमें यह पूछा था कि यह शब्द अलंकार है या फिर अर्थ अलंकार है। ऑप्शन में आपको अनुप्रास, श्लेष, व्यतिरेक ये सब अलंकार वहां पर दिए गए थे, ठीक है। एक प्रश्न आपका संधि से पूछा जो कि महोत्सव वाली संधि हमने आपको बता ही दिया है। आगे बढ़ते हैं, देखिए तत्सम तद्भव से प्रश्न लगातार पूछे जा रहे हैं। आज तद्भव के दो प्रश्न पूछे गए हैं, दो प्रश्न आपके रस के पूछे गए हैं, तीन प्रश्न कारक से, कारक विभक्ति के भी बहुत प्रश्न पूछे जा रहे हैं, वर्तनी शुद्धि से तीन प्रश्न पूछे गए। ये टॉपिक दोनों आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। दो प्रश्न आपके मुहावरे से पूछे गए हैं, समश्रुति भिन्नार्थक से दो प्रश्न आपके आज पूछे गए हैं, सुबह नहीं पूछा था पर इस शिफ्ट में पूछा है। एक प्रश्न समास का और वाक्यों को क्रम संयोजन करने के लिए लगातार तीन शिफ्ट में ये प्रश्न आ रहे हैं। जैसे पी क्यू आर एस आपके इंग्लिश में होते हैं, वैसे ही आवा सादा करके हिंदी में भी आपसे वाक्यों का क्रम संयोजन करवा रहे हैं, ठीक है ना। चलिए भाई बात करते हैं इंग्लिश की। तो इंग्लिश में क्या परिवर्तन है देखो, इंग्लिश में आपका एंटोनिम दो है, सिनोनिम दो है, पी क्यू आर एस केवल दो पूछे गए हैं, लेकिन स्पेलिंग मिस्टेक यहाँ पर पूछा है, सुबह नहीं पूछा था, इस टाइम पूछा है। इसके अलावा एरर के दो प्रश्न है और नरेशन के चार से पांच प्रश्न पूछे गए हैं। एक्टिव पैसिव का एक भी प्रश्न नहीं पूछा गया है, ठीक है। बाकी कोई भी प्रश्न आपको याद हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, देखो मैथ की बात करते हैं भाई। तो मैथ में आया था पंच बहुभुज का परिमाप देकर के भुजा की लंबाई आपसे पूछी गई थी, ठीक है। चक्रीय चतुर्भुज का एक प्रश्न आया था। इसके अलावा टाइम एंड वर्क से एक प्रश्न, सिंप्लीफिकेशन से दो प्रश्न, सिंपल इंटरेस्ट से दो प्रश्न पूछे गए थे, सीआई नहीं आया था, परसेंटेज के दो प्रश्न, ट्रेन से आपका एक प्रश्न पूछा था, प्रॉफिट एंड लॉस के दो से तीन प्रश्न पूछे गए थे, त्रिभुज से दो प्रश्न आपका पूछा गया था, एंगल के बारे में पूछा गया था त्रिभुज के, ठीक है। कार्य एवं दूरी से दो प्रश्न और एक प्रश्न आपका नाव से भी पूछा गया था। चलिए अब हम यहाँ पर बात कर लेते हैं टॉप फाइव स्कोर आज के क्या क्या मिला है। देखिए तो टॉप फाइव स्कोर में 73 नंबर है जो कि हमने आपको ऊपर बताया सूरज शुक्ला जी का है, 71 नंबर, 68, 67 और 65, ये टॉप फाइव स्कोर हमको देखने को मिले हैं। इस टॉप फाइव स्कोर की मदद से हम आपको लास्ट में बताएंगे कि कट ऑफ कितना जाने वाला, क्योंकि टॉप फाइव स्कोर हम इसीलिए डेली बेस पर लिखते हैं जिससे कि हमें एक कट ऑफ का अंदाजा लग सके। टेलीग्राम चैनल की बात करते हैं, हमारा टेलीग्राम चैनल है success junction, main Telegram channel है।
ठीक है, इसको आपको जरूर ज्वाइन कर लेना है। 24 घंटे बाद आपको इसकी पीडीएफ यहाँ पर मिल जाएगी और पुराने जितने वीडियो हैं वो आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। ठीक है, उसके अलावा ये हमारा दूसरा टेलीग्राम चैनल स्टडी मटेरियल यहाँ पर फ्री में हम प्रोवाइड कराते हैं, Success junction लाइव। इसको भी आप सर्च करके ज्वाइन कर लीजिएगा, लेकिन आप इसको तभी ज्वाइन कर पाएंगे जब आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करेंगे। ये सुविधा केवल केवल Success junction के मेंबर्स के लिए है। ठीक है, तो इसको सब्सक्राइब करके आपको जाना है, टेलीग्राम पर सर्च करना है Success junction लाइव, तो ये चैनल आपको देखने को मिल जाएगा, इसको आप ज्वाइन कर लेना। यहाँ पर हम क्या है, स्टडी मटेरियल फ्री में प्रोवाइड कराते हैं, जैसे कि एसएससी सीजीएल रैंक वन का हमको क्लास नोट्स मिल गया है, वो सारे क्लास, क्लास नोट्स जो है हमने यहाँ पर अपलोड कर दिए हैं। इसके अलावा राकेश यादव सर की फॉर्मूला बुक आज ही जो है लॉन्च हुई कल शाम को, आज हमने इसमें इस ग्रुप में डाल दिया, इस पर आप जाकर के फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। आदित्य रंजन सर की फॉर्मूला बुक यहाँ पर आपको ऑलरेडी मिल जाएगी मैथ की, और यादव सर के क्लास नोट्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। किरण की बहुत सारी किताबें मिल जाएंगी, आर एस अग्रवाल की बहुत सारी किताबें मिल जाएंगी, इंग्लिश की मैम की बुक मिल जाएगी आपको वोकेबलरी वाली, तो वो सब आप जाकर के यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई चार्ज आपका नहीं लगने वाला है। कोई भी नई बुक आएगी तो वो भी हम यहाँ पर अपलोड कर देंगे। ठीक है, ग्रुप फोर का भी एग्जाम एनालिसिस हम करवाने वाले हैं। इससे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए भाई, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के पास में, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आपको जरूर दबा लेना है, जिससे कोई भी नई वीडियो आए तो तुरंत आप तक पहुंच सके। कल जिसका जिसका एग्जाम है पहले वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करेगा और इसके बाद में कल अपने प्रश्नों को बहुत ध्यान से इस नंबर पर जरूर से जरूर अपने नाम के साथ में सेंड कर देना है, seven zero five two five four seven double zero three. तो मिलते हैं कल सुबह पहली शिफ्ट के एग्जाम एनालिसिस में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।